Dear students, we will uh, read about a story of a little girl. वो लिटिल गर्ल जो कि अपने पापा को बहुत डरती थी, जैसे अपने पापा को वो एक जाइंट जैसा मानती थी, तो इस तरह से क्योंकि उसके पापा बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं तो इसके वजह से वो अपने पापा को बहुत डरती थी। लेकिन बाद में वो किस तरह से अपनी पापा के प्रति जो फीलिंग्स है वो चेंज हो जाता है, इस स्टोरी में हम पढ़ेंगे। Okay, so coming to the point. To the little girl, he was a figure to be feared and avoided. Every morning before going to work, he came. She responded with goodbye, father. And oh, there was a glad sense of relief when she heard the noise carriage going fainter and fainter down to the long road. Okay, एक लड़की है, एक लड़की थी और जो अपने पापा को बहुत डरती थी। ओके, और अपने पापा से हमेशा दूर भागती रहती थी। लेकिन एक दिन जब उसके पापा काम के लिए निकले तो उस अपनी लड़की, अपनी जो बेटी है उस लड़की के रूम में आए और उसको कैजुअल किस किए। ठीक है, ना चाहते हुए भी वो लड़की जो है अपने फादर को <clears throat> रिस्पॉन्ड देती है और बोलती है कि good bye father, and oh there is a glad of sense. और वो जब निकल जाती है, आ, उसके पापा जब निकल गए तो उसका जो नीचे डाउन जाने, नीचे जाने की जो आवाज़ होती है उसको सुनाई दी और वो बहुत खुश हो गई। ओके, फिर in the evening when he came home, she stood near the staircase and heard his loud voice in the hall. <clears throat> Bring my tea into drawing room. Hasn't the paper come yet? Mother, go and see if my paper's out there and bring me my slippers. जब शाम हुई, जब शाम होने के बाद उसके पापा घर आए और घर आकर जब आए तो वो लड़की जो है वो स्टेयरकेस यानी सीढ़ी के पास खड़ी थी और उसके पापा की आवाज़ सुनाई दी। उसके पापा जोर से चिल्लाए और बोले, bring my tea into the drawing room. Okay, मेरा जो चाय का कप है वो ड्राइंग रूम में लेकर आओ। और hasn't the paper come out, जोर से चिल्लाने लगे, बोले कि अभी तक पेपर नहीं आया है। तो फिर उसकी जो फादर है उसकी उनके मम्मी को बोली, यानी केजिया जो लड़की है वो लड़की का नाम है केजिया, और केजिया की फादर जो फादर की मदर यानी जो दादी है उसको उसके पापा बोलते हैं, बोले कि mother go and see if my papers out there and bring my slippers. बाहर जाओ और बाहर देखो कि मेरा पेपर आया है कि नहीं, और उसके साथ मेरा स्लीपर्स भी लेके आना।
Kezia, mother would call to her, if you were a good girl you can come down and take father's boots. Okay, फिर उसकी मम्मी जो है केजिया को बोली कि बेटा अगर तुम अच्छी लड़की हो तो फिर नीचे जाओ और अपने फादर के बूट्स निकालो। Slowly the girl would slip down the stairs, more slowly still across the hall and push open the drawing room. Okay, slowly the girl would slip down, फिर गर्ल जो लड़की जो है नीचे गई और धीरे धीरे गई क्योंकि वो बहुत डरती थी। फिर more slowly still across the hall, बहुत धीरे धीरे वो हॉल में गई, फिर अपनी जो ड्राइंग रूम की डोर है उसको खोलने लगी। ठीक है, by the time he had his spectacles on and looked at her over the over them in a way that was terrifying to the little girl. उसी वक्त उसके उसके पापा ने जो चश्मा पहने थे और वो चश्मा इस तरह से उस लड़की को घूरने लगी जिसे उस उसको बहुत डर डर लगने लगा। ठीक है, well Kezia, hurry up and pull up these boots and take them outside. Have you been a good girl today? Okay, तो उस वक्त उसके पापा ने केजिया को बोली, हाँ केजिया और जल्दी आओ और जल्दी आके मेरा बूट निकालो, बूट निकल के बाहर रखो, आज तुम बहुत अच्छी लड़की बन गए हो। ठीक है, ये बात जब उसको पूछी है तो फिर आ, उसकी केजिया ने रिप्लाई करती है, I don't don't know father, बोले कि मुझे नहीं पता, लेकिन वो इस तरह से बोली है कि जैसे हकलाई हो। ठीक है, आ, कभी जब भी हम किसी से डर जाते हैं और उसको बोलने की कोशिश करते हैं तो हम हकला देते हैं, तो उस तरह से ये लड़की भी हकलाने लगी। ठीक है, you don't know if you stutter like that mother will have to take you to the doctor. You don't know मतलब उसके पापा ने उसी की वर्ड को ही कॉपी करने लगी और हकलाते हुए बोले कि you don't know. Okay, इस तरह से अगर तुम स्टैमर करोगे यानी स्टटर करोगे, स्टटर मतलब हकलाना, ठीक है, like that mother will have to take you to the doctor. जो मम्मी है तो मम्मी तुम्हें हॉस्पिटल में लेके जाएँगे, डॉक्टर के पास लेके जाएँगे। She never stuttered with other people, had quite given it up, but only with father, because then she was trying to so hard to say the words properly. Okay, she never stuttered with other people, यानी वो कभी दूसरे पीपल से, दूसरे लोगों के साथ कभी स्टटरिंग नहीं करती थी। ठीक है, कि कोई आ, वो क्लियर ही बोलती थी, अदर लोगों के साथ अगर बात करती थी तो अच्छी बोलती थी, लेकिन उसके पापा के सामने वो अपनी वर्ड्स को पूरा क्लियर बोलना चाहती थी और पूरे कोशिश करने माने ज़्यादा कोशिश करने के वजह से वो हकला देती थी। ठीक है, what is the matter, what are you looking so wretched about mother, I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. Okay, what is the matter, बोले कि मैटर क्या है। Okay, and what are looking so wretched about. Okay, तो उसके पापा ने केजिया की चेहरा देखकर बोलने लगे कि तुम्हें हुआ क्या है, तुम आ, आ, उसकी मम्मी को फिर बोली कि आ, मम्मी मतलब उसकी दादी को, केजिया की दादी को बोली, मम्मी ओके मैं आशा करूँ तुम उसे अच्छी तरह से पढ़ाओगे कि इस तरह से उसका चेहरा मत करो, ठीक है, जैसे कि वो सुसाइड जैसा कर दिया हो, इस तरह से चेहरा बनाती रहती है, तो उसको समझाओ, ठीक है। Here Kezia carry my tea cup back to the table carefully. बोली फिर उसके पापा ने उसको बोले केजिया तुम्हारा जो टी कप है वो मेरे पास लेके आओ, ठीक है ना, वो टेबल के पास लेके आना। He was so big, his hands and his neck, specially his mouth when he yawned. Okay, actually उसके पापा उसके सामने आ, उसके हिसाब से उसके पापा बहुत बड़े हैं और उसकी हैंड्स जो होती है, हाथ भी बहुत बड़े होते हैं, गर्दन भी बहुत बड़े होते हैं, स्पेशली उनका माउथ जो होता है वो बहुत बड़ा होता है। जब वो यान करते हैं, जब चिल्लाते हैं तो वो ज़्यादा उसका माउथ चिल्ला ज़्यादा बड़ा होता है। Thinking about him alone was like thinking about a giant. और जो केजिया अकेली आ, होती थी तो वो अपने पापा को आ, बारे में ही सोचती थी और उसको लगता था उसके पापा एक जायंट है, मतलब एक राक्षस है, अपने पापा को राक्षस जैसा मानती थी वो। On Sunday afternoon grandmother sent her to down to the drawing room to have a nice talk with father. ठीक है, ऑन संडे यानी संडे का दिन, संडे में आफ्टरनून में उसकी ग्रैंड मदर जो है, आ, आ, उसकी दादी माँ जो है उसको आ, नीचे भेजने लगी और बोली बेटा तुम जाओ, अभी तुम्हारे आ, मम्मी पापा जो है वो नीचे है, ड्राइंग रूम में है और उनके साथ थोड़ा सा बातचीत करो। ओके, जब वो नीचे आई, but the little girl always found mother reading and mother stretched out on the sofa. तो उसकी जब नीचे आई तो देखिए उसकी मम्मी जो है हमेशा रीडिंग करती रहती है और रीडिंग की करती थी एंड उसके पापा जो है वो सोफे में सोते थे, ठीक है ना, और अपने पाँव को फैलाकर सोते थे और his handkerchief on his face, और उनके फेस में एक रुमाल होते थे, उनका जो हैंडकरचिप है वो उसको रखते थे। His feet on one of the best cushion sleeping soundly and snoring, और उसका जो फीट यानी पाँव जो है वो क्वेश्चन क्वेश्चन के ऊपर रख के और आराम से सोते थे और स्नोरिंग किए थे, स्नोरिंग कर रहे थे मतलब खराटा मार रहे थे, ठीक है। She sat on a stool, uh, gravely watched him until he woke up and stretched. Okay, she sat on stool. फिर वो स्टूल में बैठ गई, ठीक है। Gravely watched him until he woke up and stretched, और तब तक वहाँ पे जाकर वेट करने लगी, ठीक है, वहाँ पे जाकर बैठ कर वेट करने लगी और जब तक उसके पापा जाग नहीं जाते हैं। ओके, जागे, फिर उसके पापा जागे and asked the time, then looked at her, फिर उसको जाकर पूछे, टाइम पूछे कि टाइम कितना हुआ है। फिर केजिया को देखने लगे, फिर देखकर वो बोलने लगे don't stare so Kezia, you look like a little brown girl. फिर उसके पापा ने उसको बोले केजिया इस तरह से घूरो मत, तुम एक लिटिल ब्राउन गर्ल जैसा लग रहे हो, ठीक है। One day when she was kept indoors with a cold, her grandmother told her that father's birthday was next week. Okay, एक दिन की बात है जब आ, वो घर में रहती थी, ठंडी का सीजन है, घर के अंदर जब रहती थी उसकी ग्रैंड मदर ने ये बताया कि बेटा अगले हफ्ते तुम्हारा पापा का जो बर्थडे है वो आने वाला है एंड उसके बाद आ, उसने सजेस्ट की तुम्हें क्या करना चाहिए ना, अपने पापा के लिए एक पिन क्वेश्चन बनाना चाहिए और पिन क्वेश्चन बनाकर उसको गिफ्ट में देनी चाहिए और पीस ऑफ येलो सिल्क में, ठीक है। ये उसकी दादी माँ ने उसको सजेस्ट किया कि उसकी बर्थडे में, उसके पापा के बर्थडे में उसको एक पिन क्वेश्चन गिफ्ट करना चाहिए, ठीक है। Laboriously with a double curtain the little girl stitched three sides but what to fill it with. Okay, laboriously यानी बहुत मेहनत करके वो जो लिटिल गर्ल है वो बहुत मेहनत करके एक डबल कर्टन से लेकर एक थ्री साइड्स को उसने सिलाई क्वेश्चन बनाने के लिए, but what to fill it with, लेकिन उसके अंदर उसको क्या घुसाना है, क्योंकि उसको फिल करेगी तो फिर वो क्वेश्चन बनेगा, कोई सॉफ्ट चीज घुसाना होगा। That is, that was the question, उसके लिए एक क्वेश्चन था क्योंकि उसको समझ में नहीं आता क्या उसके अंदर फिल करेंगे। The grandmother was out in the garden at the time, उसकी जो ग्रैंड मदर थी, okay, she was in the garden, okay, and she wandered into mother's bedroom to look for scraps, okay, और उसके बाद वो क्या की ना, उसकी मम्मी के बेडरूम में घुस गई, कुछ स्क्रैप्स, स्क्रैप्स मतलब वेस्ट पेपर्स, वेस्ट कोई भी चीज हो तो उसको ढूँढने के लिए उसकी मम्मी के रूम में चले गई। On the bed table she discovered a great many sheets of fine papers, gathered them up and tore in them into tiny pieces. Okay, फिर उसके बाद वो उसके रूम में जाकर देखी कि टेबल के ऊपर कुछ great many sheets of fine paper, बहुत सारे फाइन पेपर पड़े थे, तो वो सब फाइन पेपर को उठाई और उठाकर उसको फाड़ दी और फाड़ कर क्या की stripped her case and then sewed up into fourth side. फिर उस क्वेश्चन के अंदर वो डाल दी और जो डालकर उसको फोर्थ साइड जो खुला था उसको सिलवा दी, ठीक है।
That night there was a hue and cry in the house. Okay, that night यानी उस रात को उनके घर में एक तूफान जैसा आया, मतलब हड़कंप मच गया। वहाँ पे उसके पापा चिल्ला रहे थे, ओके, सब लोग चिल्ला रहे थे। Father's great speech for the port authority had been lost, क्योंकि उसके पापा के पापा ने एक स्पीच लिखे थे, पोर्ट अथॉरिटी में उनको स्पीच देना था और उस अथॉरिटी उस स्पीच पूरी तरह से खो चुका था और इसलिए उसके बारे में चर्चा चल रहा था कि उसके पेपर कहाँ गया, पेपर कहाँ गया, वो पेपर को ढूंढ रहे थे। रूम्स वेर सर्च, सारे रूम्स को ढूंढा गया था, ठीक है। सर्वेंट्स क्वेश्चंस, और जितने भी नौकर थे उनको क्वेश्चन पूछा गया था कि आप लोग सब देखे हो कि नहीं। Finally mother came into the Kezia's room. Okay, Kezia, I suppose you didn't see some papers on a table in our room. Okay, तो फिर आ, मम्मी जो है केजिया के रूम में आई और केजिया को बोली कि आ, तुम तो नहीं देखे होगे, तुम्हारा जो पापा का पेपर खो गया है और I think तुम नहीं देखे होगे। आ, तो ये बात सुनकर केजिया ने सच बता दी। Oh yes, she said, I tore them off for my surprise. हाँ मम्मा, मैंने देखा है आपके रूम में वो था और मैंने उसको फाड़ दी, फाड़ कर मैंने सरप्राइज के लिए मैंने उस सारे पेपर को फाड़ दिए, ठीक है। What screamed mother, और ये बात सुनकर उसकी मम्मी बहुत शॉक हो जाती है और बोलती है व्हाट, तुमने फाड़ दिए? Come straight down to the dining room this night, और तुरंत अभी डाइनिंग रूम में चलो, ओके, क्योंकि डाइनिंग रूम में उसके फादर है, ठीक है। And she was dragged down where father was passing to and fro, hands behind his back. और फिर वो नीचे गई और जब नीचे गई उसके पापा जो है वो इधर उधर टहल रहे थे, इधर उधर जा रहे थे और उनका हाथ जो है वो पीछे था। वेल he said sharply, फिर उसके बाद उसके पापा शार्पली क्लियर के साथ बोले अच्छा ठीक है। मदर सारे बात एक्सप्लेन कर दी हैं, उसकी मम्मी ने जाकर उसके पापा को सब कुछ बता दिए हैं। Okay, he stopped and stared at the child. Did you do that? No no, she whispered. उसके पापा जब ये बात सारे सुन लिए कि ये सारे पेपर्स किसने फाड़े हैं, न केजिया ने फाड़े हैं, तो इसलिए केजिया के पास आए और गुस्से में बोले कि तुमने ये सब किया है। तो उसके फिर no no she whispered, she whisper करती है कि नहीं पापा मैं नहीं नहीं, मैंने बोलने की कोशिश करती है लेकिन डर जाती थी। Mother go up to her and room and fetch down the damned thing, see that the child's put to bed this instant. तो फिर उसकी मम्मी को उसके पापा ने बोले कि मम्मी उसको इस लड़की को लेके चले जाओ और उसके रूम में जाकर उसको फेंक दो, ठीक है ना, ये बहुत गंदी चीज़ है, ठीक है।
Crying too much to explain, she lay in the shadowed room watching the evening light make a sad little pattern on the floor. Okay, बहुत uh, रोने लगी। uh, फिर उसके बाद वो सेडोड अंधेरे रूम में उसको लाकर रखा गया अकेला में। Okay and then father came into the room with a ruler in his hands. फिर इवनिंग के टाइम में उसके पापा है जो वो रूम के अंदर आए और उसके पा उनके उनके हाथ में एक रूलर था, ठीक है। And I am going to beat you for for this he said. Oh no no no, she screamed hiding under the bed clothes. ठीक है, फिर उसके बाद उसके पापा ने बोले अभी मैं तुम्हें मारने जा रहा हूँ क्योंकि तुमने जो भी किया है बहुत गलत काम किया है। और ये बात सुनकर वो बहुत डर जाती, डर गई और डर कर एक उसके बेड जो होती है ना, बेड में आपको बेडशीट होती है, बेड क्लॉथ में जाकर वो छुप गई, ठीक है। He pulled them aside, फिर उसके पापा ने उसको खींचने लगे, ओके, और खींचकर बाहर लेके आए। And sit up he ordered, फिर उसको ऑर्डर दिए कि यहाँ चुपचाप बैठो। And hold out your hands, और तुम्हारा हाथ जो है बाहर निकालो। You must be taught once and for all not to touch what does not belong to you. तुम्हें सिखा देना चाहिए, माने तुम्हें पढ़ाना चाहिए कि तुम्हें जो चीज़ ज़रूरत नहीं है उसको कभी टच नहीं करना है, ओके। और इसीलिए आज मैं तुम्हें ये सीख दे रहा हूँ, ठीक है, बोलकर उसके हाथ में रूलर में मारने लगे। But it was for your birthday, ठीक है, लेकिन वो लड़की बोली कि पापा मैंने जो भी की वो आपके बर्थडे के लिए की, ठीक है। तो down came the ruler on the little pink palms and hours later when grandmother had wrapped her in shawl and rocked her in the rocking chair, the child clung to her soft body. Okay, तो फिर उसके बाद उसके पापा कुछ सुने नहीं और उसको मारने लगे। जब मारने के बाद उसका पिंक पाम्स, क्यों बहुत छोटी सी लड़की है इसलिए उसका हाथ पिंक कलर जो पाम्स था वो पिंक हो गया। एंड कुछ घंटे के बाद उसकी मम्मी जो ग्रैंड मदर होते, दादी है, उसको पकड़ के wrapped her in shawl and rocked her in the rocking chair. Okay, shawl में ओढ़कर उसको रॉकिंग चेयर में उसको uh, बैठे थे, ठीक है। The child clung to her soft body. What did God make fathers for, she sobbed. और उसके जो लड़की है वो उसकी दादी को बोली कि पापा, पापा को किस तरह से भगवान ने बनाए हैं, ठीक है, बहुत बुरे है वो। Here is a clean hanky darling, blow your nose. उसकी दादी क्या बोलती है, एक हैंकी देती है और देकर बोली कि बेटा इसको आपका ब्लो your nose, okay, तुम उसको नाक पोछो, okay, go to sleep pet, you will forget all about in the morning. बेटा और तुम जाकर सो जाओ और तुम सो जाओगे तो तुम सुबह तक पूरी तरह से भूल जाओगे, ठीक है। I try to explain to father but he was too upset to listen tonight. Okay, मैंने बहुत कोशिश की तुम्हारे पापा को समझाने के लिए, लेकिन वो आज रात बहुत अपसेट थे। Okay, but the child never forgot. Next time she saw him the she quickly put both hands behind her back and a red colour flew into her cheeks. Okay, uh, but the child never forgot, यानी चाइल्ड ये सब बातें नहीं भूली। ओके, और नेक्स्ट टाइम यानी जब, uh, अगले टाइम आती है जब कभी भी, uh, वो अपने पापा को देखती थी तो she quickly put both hands behind her back, वो अपने हाथ को पीछे लेके जाती थी, ठीक है, छुपा देती थी और उसके चेहरे में एक रेड कलर का माने गाल में रेड हो जाती थी, क्योंकि डर जाते हैं तो फिर रेड हो जाता था, ठीक है, रेड, रेड हो जाती थी। The McDonald's lived next door. McDonald's मतलब और एक आदमी है, उनकी पड़ोसी है जो कि पड़ोस में रहते थे, ठीक है, रहता था। They had five children और उसका पाँच बच्चे थे। कितने? पाँच बच्चे, ठीक है। Looking through a gap in the fence the little girl saw them playing tag in the evening, the father with the baby Mao on his shoulders, two little girls hanging onto his coat pocket, run round and round the flower beds. ठीक है, वो, वो लिटिल गर्ल है ना, वो मैकडोनल्ड के जो, अ, उनका जो दीवार है वो दीवार से हमेशा मैकडोनल्ड के घर को देखती थी। उसकी गार्डन में मैकडोनल्ड जो है अपने बच्चों के साथ हमेशा खेलता था, ठीक है। अ, उसके एक बच्चों को शोल्डर में बैठा कर बैठाता था और दो बच्चे उसके पॉकेट को, अ, खींच रहे होते थे, ठीक है। Shaking with, uh, laughter, once she saw the boys turn the hose on him and he tried to catch them, laughing all the time. Garden में उसके ब-, बच्चे जो है उनको होस में, अ, पानी ऐसे ऊपर खींच रहे होते और उसके अपने बच्चों को, अ, मैकडोनल्ड जो है उसको पकड़ने की कोशिश करता था। ये माने पापा और बच्चे सब खेलते थे और ये सब केजिया देखती थी और अपने पापा के बारे में सोचती थी। Then it was she decided there was a different sort of fathers. तो वहाँ पे वो तय की कि इस दुनिया में सब अलग-अलग टाइप के फादर्स होते हैं, ठीक है।
Suddenly one day mother became ill and she and grandmother went to hospital. तो अचानक उसकी मम्मी बीमार हो गई और जब बीमार हो गई तो उसकी मम्मी और उसकी ग्रैंड मदर जो है वो हॉस्पिटल चले गए थे। ठीक है, the little girl was left alone in the house with Alice, Alice the cook. Okay, और वो जो लड़की है वो अकेली रह गई कि उसकी मम्मी और दादी हॉस्पिटल चले गए हैं और वो अलिस के साथ अकेले रह गई थी। अलिस मतलब होती उनके घर की कुक होता है, कुक मतलब बावर्ची। That was all night in the day time. ठीक है, तो डे टाइम यानी दिन में। But while Alice was putting her her to bed she grew suddenly afraid. But while Alice was putting her to bed she grew suddenly afraid. जब रात के वक्त आया तो एलिस ने उसको बेड में लेने की कोशिश की, लेकिन वो डर गई, ठीक है ना, क्योंकि रात का वक्त था। What will I do if I have a nightmare, she asked. Alice को वो पूछने लगी कि एलिस, जब मुझे नाइटमेयर आएगा, नाइटमेयर मतलब रात में एक बुरा ख्वाब आता है, बुरा ख्वाब यानी बुरा सपना जब आता है तब उसको नाइटमेयर बोलते हैं। तो वो बोली अगर मुझे नाइटमेयर आएगा तो फिर मैं क्या करूँगा, ठीक है। I often have nightmares and then granny takes me into her bed, I cannot stay in the dark, it all gets whispery. बोले कि मुझे हमेशा बुरा ख्वाब था, बुरा ख्वाब आता है और जब मुझे बुरा ख्वाब आता था तो मेरी ग्रैनी जो है यानी उसकी दादी माँ जो है उसको अपने गोद में लेकर अपने ही बेड में सुलाती थी। अब वो डार्क में कभी यानी अंधेरे में नहीं सो पा नो सकती है, ठीक है, नहीं सो सकती है। तो इट ऑल गेट्स विस्परी, ये सब फुसफुस करने लगा। You just go to sleep child, said Alice, pulling off her socks, and don't you scream and wake your poor papa. Okay, don't you scream and wake your poor papa. Okay, उसके बाद uh, वो एलिस बोलती है कि बेटा जस्ट सो जाओ, ओके, और उसका सॉक्स निकाल देती है और उसको सुला देता है, ठीक है, और बोले बेटा सो जाओ, ठीक है, और डरो मत और अपने पापा को उठा देना, ठीक है। But the same old nightmare came, the butcher with knife and a rope, who came nearer and nearer, smiling that grateful smile, while she could not, could not move, could only stand still, crying out, Grandma, Grandma. She woke up shivering to the father beside her bed, candle in his hand. But उसी रात को फिर से एक नाइटमेयर आया और जो नाइटमेयर आया वो चिल्लाने लगा, ठीक है। जब वो चिल्लाने लगी, जोर जोर से चिल्लाने लगी, ग्रैंड मा, ग्रैंड मा यानी दादी दादी चिल्लाने लगी, लेकिन उसके पापा, जब उसका नींद खुली, ओके, तो उसके पापा उसके सामने थे, ठीक है, और उनके हाथ में एक कैंडल भी था, ठीक है।
What is the matter, he said. Oh, a butcher, a knife, I want a granny. He flew out of the candle, bent down and cut off the child in his arm, carrying her along the passage to the bedroom. Okay, तो वो चिल्लाने लगी बुचर बुचर एक बुचर मतलब क्या होती है जो कसाई बोलते हैं तो उसको बोले कि ए नाइफ ए बुचर चिल्लाने लगी आ, मुझे दादी माँ के पास जाना है I want granny he blew out the candle okay फिर उसके बाद उसके पापा कैंडल को बुझा देते हैं एंड बेंड डाउन होके उसको पकड़ते हैं और अपने गोद में लेके आते हैं और वो लेकर carrying her along the passage to the bedroom और अपने <clears throat> बेडरूम के बेडरूम को लेके गए। Okay so a newspaper was on the bed he put away the paper then carefully tucked off the child okay he lay down beside her उसके बाद वो जब देखे कि उसके बेड में न्यूज़पेपर था, वो न्यूज़पेपर को उठाए और उठाकर उसको साइड कर दिए और साइड करके वहाँ पे अपनी बच्ची को वहाँ पे रखे और रख कर उसके पास में सो गए। ठीक है? Half asleep still still with butcher smiles all about her it seemed she crept close to him धीरे धीरे वो लड़की जो है अपनी पापा के क्लोज आ, आ गई and snuggle her hand under his arm okay और वो अपनी लड़की को अपने आर्म में लेकर उसके पापा सो गए। Held tightly to his shirt और वो लड़की जो है उसके साइड पापा के शर्ट को टाइटली पकड़ी, ठीक है कि नहीं? Then the dark did not matter she lay still okay फिर अभी अंधेरा कोई मैटर मायने नहीं रखता है क्योंकि वो अपने पापा के गोद में सो गई थी। Here rub your feet against my legs and get them warm said father उसके बाद उसके पापा ने अपनी बच्ची को बोलने लगी कि बेटा तुम्हारा जो लेग्स है मेरे पाँव में लगाओ और लगा के रगड़ने लगो, बाकी आपको गर्म लगेगा। Okay tired out he slept before the little girl a funny feelings came over her ठीक है, क्योंकि उसके पापा बहुत थक गए थे और इसलिए उसकी लड़की सोने से पहले तो वो सो गए थे। ठीक है ना? और उनकी लड़की के दिमाग में मतलब केजिया के दिमाग में एक फनी फीलिंग्स आने लगा। फनी मतलब एक मज़ेदार फीलिंग्स आने लगा। Poor father not so big after all and with no one to look up look after him okay मेरे पापा बहुत मेहनत करते हैं, वो इतने भी बड़ा नहीं है। After all when no one to look after him और लेकिन उनको देखभाल करने के लिए कोई नहीं है। ठीक है ना? वो मेहन बहुत मेहनत करते हैं, वो उतना बड़ा भी नहीं है। He was harder than my grandmother वो बहुत हार्ड है। मेरे ग्रैंड मदर जो है, दादी है, उससे बहुत ज़्यादा हार्ड है। But it was a nice hardness लेकिन अब ये हार्डनेस उसको अच्छा लगने लगा। And every day he had to work and was too tired to be a McDonald's okay तो वो हर दिन बहुत मेहनत करते हैं, बहुत काम करते हैं, है ना, अब बहुत थक जाते थे, है ना, तो इसीलिए टू बी मैकडोनल्ड जैसा नहीं बन पाते थे, ठीक है। She had torn up all the beautiful writing, okay, उन्होंने बहुत मेहनत करके उन्होंने लिखे थे। She stirred suddenly and sighed, और मैंने ये सब काम उनका फाड़ दिया, तो उनको बहुत बुरा लगा था, ठीक है ना। सो ये सब करके she stirred suddenly and sighed, वो अपने आप को बहुत गलत फील करने लगी कि उनका गलती नहीं है, मेरा ही गलती है, ये अपनी जो गलती है वो रियलाइज की, ठीक है ना। What is the matter ask father, ये सब सोचकर अपने पापा के प्रति जो फीलिंग है वो चेंज हो गई, ठीक है। और उस वक्त उसके पापा का नींद खुल गया और फिर पूछने लगी what is the matter, another dream, क्या कोई दूसरा ख्वाब आया है क्या, ठीक है। तो वो लड़की क्या बोली देखो, said the little, oh my head's on your heart, मेरा जो हेड है आपकी दिल के अंदर है, ठीक है। I can hear it going, okay, what a big big heart you have got father dear. फिर बोले पापा आपका हार्ट जो आपका दिल है कितना बड़ा है, ठीक है ना। तो ये कह करके अपने पापा के प्रति जो फीलिंग थी वो चेंज हो गई है। अब वो अपने पापा को बहुत मानती थी, है ना, मानने लगी, ओके। अ, क्योंकि, अ, दुनिया में बहुत सारे फादर होते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, काम करते हैं, लेकिन घर में जब आते हैं तब अपने, अ, बच्चों को थोड़ा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं क्योंकि गुस्से में रहते हैं। इसका मतलब नहीं है कि जो फादर जो होते हैं अपने बच्चों को प्यार नहीं करते हैं, बहुत प्यार करते हैं और हर एक फादर अपनी हर एक बच्चों के लिए एक हीरो होते हैं, ठीक है। That is the, uh, chapter over हो गया है, this is over, okay. Next time we will do the question answer, okay.